दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में pattern lock लगा हुआ है और आप जब अपना फ़ोन अनलॉक करते हैं तो उस टाइम पैटर्न पूछता है, आप उस pattern lock को हटाना चाहते हैं ताकि आप उसकी जगह कोई भी कोड या फिर कोई पिन यूज़ कर सकें लॉक में, ठीक है, तो वो कैसे करेंगे? इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में और सेटिंग्स में जाने पर आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। यहाँ पर आपको नीचे की ओर करना है स्क्रॉल और जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ये वाला पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी का। आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं Screen Lock का। आप इस पर क्लिक करिए। Screen Lock पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे पूछेगा आपका पैटर्न क्या है, तो आपको अपना पैटर्न डाल देना है। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। अब यहाँ पे pattern lock हटाने के लिए आपको करना क्या है, आप या तो पिन सेलेक्ट कर लीजिए या तो पासवर्ड। अब अगर आप पासवर्ड सेलेक्ट करना चाहते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे हम क्लिक करके आपको दिखा देते हैं, ठीक है। अगर आपको पासवर्ड सेट करना है तो आप यहाँ पे पासवर्ड पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ गॉट it, और यहाँ पे आप अपना कोई भी पासवर्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब लेटर्स भी रख सकते हैं और नंबर भी साथ में रख सकते हैं, ओके। अगर आपको केवल 4 डिजिट पिन सेट करना है तो आप यहाँ पे इस पर क्लिक करिए पिन पर, और यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको अपना लाइक पासवर्ड वगैरह याद रखना है, ये सब, ठीक है। यहाँ पे आप करिए गॉट it और यहाँ पे आप अपना जो है आ, कोई भी पिन सेट कर सकते हैं। मिनिमम 4 डिजिट का होना चाहिए, मैक्सिमम 16 डिजिट तक यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मान लेते हैं हमको 1 2 3 4 हमने सेट कर दिया, ओके। उसके बाद फिर से आपको कंफर्म करना है, ओके कर दीजिए। और इस तरह से जो है आपके Screen Lock से pattern lock जो है वो हट जाएगा और आपने जो भी पिन या पासवर्ड लगाया होगा वो लग जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।